तो हेलो गाइज गुड मॉनिंग स्वागत है आपका हमारे एक नई वीडियो में तो गाइज आज ठीक हपता या दस दिन के बाद मैं व्लॉगिंग कर रहा हूं क्यूंकि मेरे आई फ्लू हो गया था काफी इंफेक्शन हो गया था आई में आखे काफी लाल हो गी थी तो तो बिल्कुल सही है और अब ब्लॉगिंग चुरू की है मैंने आज से तो इन दिनों में काफी मौसम भी काफी मतलब बारिशी भी तिंचार दिन तो लगी रही आज और पिछले कल मौसम साफ रहा आज भी साफ है दूफ खिली वी एक्कम यह देखी कितना पियारा मौसम है आज साफ एकदम पूरी धूप खिले हुई है हाँ जी हेलो निवान तो वो सामने निवान है हेलो निवान क्या कर रहे हो आप हाँ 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 हो नीचे वीदूशी है विखाना खाके आटी है तो वह दो चार दिन बारिश रेगलर रही उसमें हम तो इनने शिम्मिला में लगाई थी इंडाई गुडाई शुरू की थी कुछ दो फेतों की तो अमने कर ली थी लेकिन आगे बच गे थी दो तीन खेते तो उनमें इतना गास पड़ गया ना तो यह देख सकते हैं गास ह अब टो शुरू में हीड में इस पो दिख नी रही है तो अज़ से शुरू करने इचना नहीं करने हैं पैसी प्किजाता हुे निकालन माजय है अगर गास काम हो जल्दी हो जाता है बस फटा फट नीडाई कर लो बारिश ही बीच में आसी उती ना तो बारिश ने मौका नीडिया नीडाई करने का और उसी दुरान गास भी एकदम बूस्त कर गया आसे करते हैं नीडाई भी शुरुक्स आपने तो अभी आया हूं में पलम पलम खाने क्योंकि हमारे पास जो फूट देने वाला पलम है सेंटरोजा वह एक ही है अभी जो लास्ट येर हमने कुछ पलम लगाया सेंटरोजा काफी सारे लगाया है तो जो पराना पलम जो फूट इसकंटेंगे पूट आप थे गिए मिल्म सवा जो ने चीह पंब सनसेंटर है घीर है किbelli प्यार वह फिरलम है किकी ने अबड़ा घज लासाई सेंटरो आशेरा मे आम्यरम अच्छुलिक्स तो मैं भी उपर चटकी निकलता हूं कि अच्छ दो जाए पाइश देखो कितने सारे पल्लम् कि यहां पे और थोड़ी उपर थोड़ी सड़क में हैं यह हिंटे हमने अभी फिकवाई है कि यहां यह दिखें यहां हमने ह tego a कि यहां कुछ गाropriता हैं तो भी आयों में में काम करने की हमारे अमें में एक मूद्रन संसकार तो हमकि हमारे यहां क्या रितिरी वाज़े की गाओं वाले ही सुभा शामकवर é खाना बनाते वग्कि घृक हमें तो हम रसोया है मैक्सिममं आजकल कि और ट्रेंट बना होगा के दाम में रसुलया लगात siya भाक की जो है सुभश हम गाउन वाले बनाते भी और खिलाते भी है क्यूंकि हमार जो पुराना ट्राइडीशनल वे इसमें गाउन वालों का शाओं बेको प्सक्षालों का था वह मिलकी काना बनाते हैं। इकठे होते हैं सारे मिलके खाना भी बनाते हैं काफी मतलों जहां जिस घर में फंक्शन होगा उस घर के लिए काफी स्पोर्ट होता है गाहम वालों का अभी भी वही पुराना ट्राइशनल बेचला हुआ है तो गैसा लगा आपको आज का व्लोग अच्छा लगा तो लाइक करें और वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकनों को प्रेस करना ना भूलें मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो में तब तक के लिए टेक केर